अब से कुछ देर बाद पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के लिए वोट डालने की शुरुआत होने वाली है, लेकिन उससे ठीक पहले एक बार फिर से बंगाल में चुनावी हिंसा हुई है, जिसमें दो लोगों की मौत हो गई है। पहली घटना मुर्शिदाबाद के बेलडांगा इलाके की है, जहां कांग्रेस और टीएमसी कार्यकर्ता एक बार फिर से आपस में भिड़ गए, जिसमें एक शख्स बुरी तरह से घायल हो गया है। अस्पताल में इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई, जबकि कूच बिहार में भी मतदान से पहले एक बार फिर से चुनावी हिंसा हुई है। ये बड़ी जानकारी मिल रही है। पंचायत चुनाव के लिए आज वोटिंग होगी, लेकिन उससे पहले बंगाल में लगातार हिंसा जैसी खबरें सामने आ रही हैं और ये दो तस्वीरें भी आपके सामने हैं। देखिए किस तरीके से तैयारियां की गई, पोलिंग पार्टियों को किस तरीके से बूथों के लिए रवाना किया गया, क्या क्या तैयारियां की गई है, सुरक्षा व्यवस्था के तमाम दावे भी किए जा रहे हैं। लेकिन दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं मतदान से पहले हिंसा हो गई, जिसमें दो लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि कांग्रेस और टीएमसी के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए, जिसमें एक शख्स बुरी तरह से घायल हो गया था और उसकी मौत हो गई है। और चलिए इस खबर पर और ज्यादा जानकारी देंगी मनोज्ञा लोईवाल। मनोज्ञा, पंचायत चुनाव के लिए वोटिंग डाली जाएगी आज, क्या तैयारी है और इससे पहले हिंसा की भी खबरें सामने आई, उसे लेकर क्या जानकारी?
आज पंचायत को लेकर मतदान तो हो रहा है, लेकिन उसके पहले हिंसा का दौर थमा नहीं है। कल से लेकर अभी तक यानी कि पिछले 24 घंटे में करीब 2 मौत हो चुकी है और आंकड़े 15 पार कर चुके हैं इस बार के मतदान में, यानी कि इस बार पंचायत चुनाव में। हालांकि इस बार आरोप हर पार्टी एक दूसरे की तरफ लगा रही है। सत्ता पक्ष तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ विपक्ष ने जिस तरह से घेराबंदी की है, तो वहीं दूसरी ओर बीजेपी के खिलाफ और कांग्रेस के खिलाफ भी आरोप लग रहे हैं। पंचायत स्तर पर ये महत्वपूर्ण इसलिए होता है कि बंगाल में ऐसा माना जाता है जो भी पंचायत पर राज करेगा वही लोकसभा चुनाव में सेमीफाइनल के तौर पर अपनी जीत को दर्ज करा लेगा। हालांकि ये हिंसा की घटनाएं जहां एक ओर कोर्ट का ऑर्डर है, तो वहीं दूसरी ओर राज्यपाल के दौरे और उसके बीच में हो रही ये लगातार हिंसा की घटनाएं अपने आप में पूरी केंद्रीय सुरक्षा बलों की तैनाती पर भी सवाल उठा ही देती है।
जी चलिए, बहुत धन्यवाद मनोज्ञा तमाम जानकारी देने के लिए। तो कुछ ही देर का समय बाकी है और वोटिंग इसके लिए शुरू हो जाएगी। कहते हैं कुदरत के आगे किसी का जोर नहीं चलता और जब जब विनाशकारी बाढ़, flash flood की खबरें आती हैं, तस्वीरें दिखाई देती हैं, तब तक ये स्टेटमेंट सही साबित हुए दिखाई देते हैं। इस वक्त हिंदुस्तान, पाकिस्तान और चीन के कई इलाके बाढ़ की चपेट में हैं। लगातार बारिश की वजह से सैलाब में कई घर जमींदोज हो चुके हैं, कई लोगों की जान चली गई है। लेकिन पिछले 24 घंटों में चीन से बाढ़ की जो तस्वीरें आई है वो डराने वाली है, रूह कंपाने वाली है। और चाइनीज स्टेट मीडिया के मुताबिक इस बीच साउथ वेस्टर्न रीजन में भारी बाढ़ और बारिश की चपेट में है। पता यह भी चला है कि इस बार बाढ़ की वजह से चीन में कम से कम 15 लोगों की मौत हो चुकी है। ये फिगर आने वाले दिनों में और भी बढ़ सकता है। चाइना का ह्यूमन प्रोविंस पर सैलाब का सबसे ज्यादा इंपैक्ट हुआ है। यहां पानी की मार के चलते अब तक 80 मिलियन डॉलर का नुकसान हो चुका है।
बाढ़ की मार झेल रहे सिचुआन प्रोविंस में हजारों लोगों को सेफ्टी जोन में पहुंचाने का काम लगातार जारी है और अब तक यहां पर 85,000 लोगों का रेस्क्यू हो चुका है। इधर चोंगजिंग में तो त्रासदी ऐसी है कि लोगों में दहशत बढ़ चुकी है। यहां एडमिनिस्ट्रेटर लेवल ने लेवल 4 का अलर्ट जारी किया है और चीन के रूरल एरिया में भी पानी ने काफी तबाही मचाई है। बाढ़ से 7500 हेक्टेयर फसल तबाह हो चुकी है। इन हालात को देखते हुए इमरजेंसी मैनेजमेंट मिनिस्ट्री ने बड़ा बजट जारी किया और अभी तक रेस्क्यू रिलीफ के लिए 320 मिलियन युआन खर्च किया है। अंदेशा यह भी है कि चीन में आने वाले दिनों में सैलाब संकट और गहरा सकता है।
जुलाई का पहला हफ्ता ऐसा बीतेगा ये ना तो चीन के मौसम विभाग ने समझा था और ना ही शी जिनपिंग ने ऐसा कुछ सोचा था। आसमान से कयामत बनकर बरस रही बारिश की इन हाहाकारी तस्वीरों से ड्रैगन लैंड में खौफ का करंट दौड़ रहा है। सैलाब की प्रचंड लहरें मिसाइल से ज्यादा मारक हो चुकी हैं। कुदरत के आगे ड्रैगन की शक्ति क्षीण हो चुकी है। चीन की रेस्क्यू टीम के हौसले पस्त दिखाई दे रहे हैं। तबाही का मीटर सुपरसोनिक स्पीड से बढ़ रहा है और लाल सुल्तान बड़ी बेबसी से आपदा का सजीव प्रसारण कंट्रोल रूम से देख रहा है। सबसे पहले देखिए डेडली फ्लड अटैक से जिंदा बच जाने का चमत्कार। सेंट्रल China में एक कपल सैलाब की तेज धार में कार समेत फंस गया। बहाव इतना तेज था कि कार सैलाब में समा जाती, लेकिन मौत को मात देने के जज्बे ने इन्हें जिंदगी की तरफ मोड़ दिया, इन्हें बचा लिया। रेस्क्यू टीम ने ड्रोन की मदद से इन लोगों को रस्सी और लाइफ जैकेट फेंकी। 3 घंटे के मैराथन एफर्ट के बाद आखिरकार इन दोनों को रेस्क्यू कर लिया गया।
आसमान से 50 घंटे की नॉनस्टॉप बारिश ने चीन के वानछू में कोहराम मचा दिया। 4 जुलाई तक यहां 15 लोगों की मौत की खबर थी और हर मौत के पीछे वजह बारिश और बाढ़ को माना गया। वानझू में बड़ी बड़ी बुलंद इमारतों की नींव सैलाब ने कब खिसका दी पता ही नहीं चला। देखते ही देखते बहुमंजिला इमारतें जल समाधि लेने लगी। चीन के वुशान में तो गजब हो, नदी को पार करने के लिए जो पुल बनाया गया था वो नदी में ही समा गया। जिसने भी किलर वेव का ये वीडियो देखा वो सहम गया। किलर वेव के तेवर देखकर ही इंसानों ने घर, दुकान सब छोड़ दी और जान बचाने के लिए सुरक्षित जगहों की तरफ भाग निकले। ड्रैगन लैंड के इन बुजुर्गों को देखिए, कोई लाइफ जैकेट पहनकर खुद को बचा रहा है तो किसी के गले में संजीवनी बनकर ट्यूब है। पानी सिर से ऊपर है, इसलिए नाव पर सवार होकर जान बचाई जा रही है। तस्वीरें चोंगक्विंग और सिचुआन की है, जहां रेस्क्यू मिशन और रिलीफ फंड में जिनपिंग की सरकार को 320 मिलियन युआन का बड़ा अमाउंट रिलीज करना पड़ा। लेकिन चीन पर बाढ़ का सैलाबी सितम अभी जारी है। कई बुजुर्ग तो घरों में अब भी कैद हैं और मदद के लिए फरिश्तों की राह देख रहे हैं।
तो चीन में सैलाब की दहशत हर बीतते घंटे के साथ बढ़ती जा रही है। डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज का कहना है कि अभी तक 1.5 लाख से ज्यादा लोगों पर सैलाब का संकट का असर हुआ है। इसके अलावा चीन की सबसे बड़ी Yangtze नदी आसपास रहने वाले हजारों लोग सैलाब की मार के चलते घर बार छोड़ चुके हैं। और इसी तरह के हालात स्पेन में भी है। यहां भी flash flood ने जमकर तबाही मचाई है।
सड़क पर, गली में, घर के अंदर, दक्षिण पश्चिमी चीन में सैलाब की पहुंच हर जगह है। फ्लड अटैक की वजह से घर छोड़कर लोगों ने सड़कों पर शरण लेना शुरू कर दिया है, लेकिन वहां भी लहरें मुसीबत बनकर आ धमकी। नाले उफान पर हैं। लहरों की रफ्तार देखकर चीनी लोगों की सांसें थम जा रही हैं। ऐसा लग रहा है यहां कुछ नहीं बचेगा। शहरों में तो हाल और ज्यादा बुरा है। गाड़ियां जल समाधि ले चुकी हैं। जो खुशकिस्मत हैं उन तक रेस्क्यू टीम पहुंचकर राहत पहुंचा रही।
अब इस हॉरर वीडियो को देखिए। शिनहुआ काउंटी में एक हाई राइज बिल्डिंग के किसी फ्लोर पर लगी बड़ी टाइल्स अचानक भरभरा कर गिर गई। टाइल्स गिरते ही चीख पुकार मच गई। ये तो अच्छा हुआ कि कोई टाइल्स की चपेट में नहीं आया, वरना दहशत की ये चीख मातम और चीत्कार में तब्दील हो जाती। सोशल मीडिया में इस हादसे के पीछे भी बारिश को ही विलन बताया जा रहा है। अब आपको ले चलते हैं चीन की राजधानी बीजिंग से करीब 9000 किलोमीटर दूर स्पेन के ज़रागोजा में। 6 जुलाई को आए flash flood ने यहां क्या हाल कर दिया, ये कहने और समझने की जरूरत नहीं। तस्वीरें खुद ब खुद सैलाब के कहर को बयां करने के लिए काफी। ऐसा लगता है जैसे गाड़ियों में डूबने की होड़ मच गई हो। तेज धार में हजार हजार किलो वजनी गाड़ियां भी तिनके की तरह बही जा रही हैं। धार का ये प्रहार स्पेन में सुपर वायरल हो चुका है। ज़रागोजा से आया एक और शॉकिंग वीडियो देखिए। कार के ऊपर एक महिला मदद के लिए चिल्ला रही है। सहारे के लिए कार के ऊपर लगे एंटीने को पकड़ रखा है, लेकिन लहरों की स्पीड बताती है कि एक जरा सी चूक जिंदगी पर भारी पड़ सकती है। लहरें और विकराल होती जा रही थी। फ्लड अटैक का शिकार हो चुकी महिला और जोर से चिल्लाने लगी। बताया जा रहा है कि ऐन मौके पर रेस्क्यू टीम ने पहुंचकर इस महिला को बचा लिया। मतलब साफ है, चीन हो या फिर स्पेन, कुदरत का कहर हर तरफ दिखाई दे रहा है और कई लोग इसकी जद में आ भी चुके हैं।
तो तमाम देशों की तस्वीरें हमने आपको दिखाई जो कि डराने वाली है और इस बीच सतर्क रहने की जरूरत है। चीन की अगर बात की जाए, चीन के पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, तबाही से निपटने का बड़ा मैनेजमेंट है और ग्राउंड पर यह दिखाई भी दे रहा है। लेकिन जहां तक पाकिस्तान का सवाल है तो मैनेजमेंट के नाम पर वहां टॉप से लेकर बॉटम तक कुछ नजर नहीं आता। पाकिस्तान में भी चीन की तरह सैलाब काल शुरू हो चुका है। सिंध, पंजाब से लेकर बलूचिस्तान के कई इलाके पानी की चपेट में हैं, मगर पाकिस्तान के पास पानी के प्रहार से निपटने की न ताकत है और न नीयत। और यही वजह है कि वहां तबाही का मीटर इंसान की जान पर भारी पड़ रहा है।
हाय रे पाकिस्तान की किस्मत, कंगाली के समंदर में मुल्क पहले ही डूबा है, रही सही कसर सितमगर सैलाब ने पूरी कर दी। बॉर्डर पार बर्बादी की भयंकर बाढ़ आई है। लाहौर से लेकर कराची तक और कराची से लेकर बलूचिस्तान तक पाकिस्तान सैलाब में गले तक डूब चुका है। चिनाब, सतलुज और रावी जैसी नदियां दहाड़ मार रही हैं। सबसे खौफनाक मंजर लाहौर का है। लाहौर की हर सड़क समंदर में तब्दील हो चुकी है। अस्पताल जल समाधि ले चुके हैं।
सबसे पहले लाहौर के सबसे बड़े हॉस्पिटल का मंजर देखें। ये हॉस्पिटल है जनरल हॉस्पिटल, जहां हॉस्पिटल के इमरजेंसी वार्ड में पानी घुस गया है और मरीज अपने सर पर हाथ रख के गहरी सोचों में गुम हैं। नाजरीन, पिछले 30 साल से बारिश का रिकॉर्ड टूट चुका है। बारिशों ने लाहौर में तबाही मचा कर रख दी है।
मूसलाधार बारिश और बाढ़ में फंसा पाकिस्तान कैसे सिसक रहा है, इसका खौफनाक ट्रेलर पाकिस्तानी मीडिया के आंकड़ों से समझिए। पाकिस्तान में बाढ़ से अब तक 50 लोगों की मौत हो चुकी है, 87 से ज्यादा घायल हैं। अकेले बलूचिस्तान में 34 लोगों को बाढ़ निगल चुकी है, जबकि लाहौर में 17 लोगों की जान जा चुकी है। सैलाब के जबड़े में फंसा पाकिस्तान कैसे सिसक रहा है, आवाम किस कदर बिलख रही है, इसका ट्रेलर और ज्यादा कलेजा चीर है।
ऐसे फेंक रहा है जो कुत्ते को देना है, ऐसे फेंक रहा है। भाई हम क्या करें, किधर जावे हम? कुछ भी नहीं है ना हमारे पास गवर्नमेंट है ना कुछ भी नहीं है हमारे, है कुछ भी नहीं, हमें मर जाएंगे। क्या करें हम, किधर जावे? अब हमको खुदकशी करेंगे, हम किधर जावे फिर? इधर बच्चे देखो हम किधर जावे, एक है दूसरे को थे किधर पता ही नहीं है, एक बच्चे से सारे घर से एक है, किधर जावे? हमको खुदकशी कर जाए, मर जाएंगे बस।
पंजाब, बलूचिस्तान और सिंध का कोई इलाका ऐसा नहीं जहां सैलाब का साम्राज्य न हो। हालात पहले ही खौफनाक हैं और उस पर पाकिस्तान के मौसम विभाग ने 8 से 10 जुलाई तक पूरे मुल्क में हैवी रेन का अलर्ट जारी कर दिया है।
मूसलाधार बारिशों के बाइस सैलाब का खदशा, हाई अलर्ट जारी। भारत की जानिब से दरियाए सतलुज में पानी छोड़ा गया तो सूरत हाल मजीद खराब हो सकती है। 9 जुलाई से दरियाए जेहलम, चिनाब और रावी से मुंसलिक नदी नालों के बहाव में इजाफे का इम्कान। डीजी खान डिवीजन के पहाड़ी इलाकों में 8 जुलाई तक सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है। लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गुजरांवाला के नशीबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। मरी समेत पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खतरा।
सैलाब मूसलाधार बारिश के बाद आया, लेकिन फितरत से मजबूर पाकिस्तान को इसमें भी हिंदुस्तान का हाथ दिखता है। रावी, चिनाब जैसी नदियां उफान पर हैं। उस पर पाकिस्तान को डर सता रहा है कि अगर भारत ने सतलुज में पानी छोड़ दिया तो फिर फाजिलका जैसे इलाके फना हो जाएंगे। आदत से मजबूर पाकिस्तान की याददाश्त कमजोर। खुद पाकिस्तान के मौसम विभाग के आंकड़े कहते हैं कि अकेले लाहौर में 6 जुलाई को 73 मिलीमीटर बारिश हुई, बलूचिस्तान में 78 मिलीमीटर बारिश हुई, जबकि सिंध में 60 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। और इस पर मौसम विभाग ने और भीषण बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है, जिससे पाकिस्तान में विनाश की बाढ़ आना तय है। 2022 में जब बाढ़ आई थी तो पाकिस्तान की कमर कैसे टूटी थी, इसे भी आंकड़ों के जरिए समझ लीजिए। साल 2022 में पाकिस्तान में आई बाढ़ से 3 करोड़ 30 लाख लोग प्रभावित हुए थे। बाढ़ की वजह से 1700 लोगों की जान चली गई थी। बाढ़ में खेती की 25 लाख हेक्टेयर जमीन डूब गई थी। विनाशकारी बाढ़ से पाकिस्तान की इकोनॉमी को 1,26,000 करोड़ का नुकसान हुआ था।
Pakistan एक बार फिर बर्बादी के मुहाने पर खड़ा दिखाई दे रहा है। उसके सिर पर बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है और इसकी भविष्यवाणी खुद पाकिस्तान का वेदर डिपार्टमेंट भी कर चुका है।
तो पाकिस्तान में जब भी बाढ़ आती है तो पाकिस्तान भारत पर इसका ठीकरा फोड़ता रहा है। भारत और पाकिस्तान के बीच दशकों से सिंधु जल संधि को लेकर भी विवाद रहा है। सिंधु जल संधि आखिरकार क्या है, पहले आप ये समझिए। 1960 में भारत और पाकिस्तान में जल संधि हुई थी। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपने पाकिस्तानी काउंटर पार्ट यानी कि अयूब खान के साथ संधि की थी। इस इंडस वाटर ट्रीटी के मुताबिक सतलुज, व्यास, रावी का पानी भारत को मिलेगा, जबकि सिंधु, झेलम, चिनाब का पानी पाकिस्तान को दिया जाएगा। तो ये है संधि। पिछले कुछ सालों के दौरान भारत और पाकिस्तान के बीच हुए विवादों में सिंधु जल समझौते को तोड़ने की बात भी उठती रही है। विवाद की वजह क्या है ये भी आप समझिए। पाकिस्तान भारत की बड़ी जल विद्युत परियोजनाओं का विरोध लगातार करता रहा है, जिनमें पाकल, रातले, किशनगंगा, मियार, लोअर कलनाई शामिल है। इन परियोजनाओं को लेकर पाकिस्तान ये तर्क देता है कि इन्हें गलत तरीके से डिजाइन किया गया है और कहा यह भी गया है कि गलत डिजाइनिंग से पाकिस्तान में आने वाली नदियों के बहाव पर असर भी पड़ेगा। भारत के इस मुद्दे पर शांतिपूर्ण तरीके से आगे बढ़ने के भी बावजूद पाकिस्तान ने 2017 से 2022 तक स्थायी सिंधु आयोग की 5 बैठकों के दौरान किशनगंगा और रातले जैसे प्रमुख मुद्दे पर चर्चा करने से इनकार कर दिया था। अब ये पूरी कहानी थी। पाकिस्तान की ये अकड़ तब है जब उसके पास बांधों में किल्लत है। पीओके में पाकिस्तान के 3 बड़े बांध हैं, मंगला, तरबेला और डायमर भाषा। भारत पाकिस्तान के साथ सिंधु नल जल समझौता तोड़ने के मूड में है और अगर जल संधि टूटी तो पाकिस्तान प्यासा मर जाएगा, जिसका इल्म पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को है।
ये लोग अपना इनका खाना ख़त्म होगा तो ये हमारे मुतल्लिक सोचेंगे ना। इनको तो अपने खाने की पड़ी हुई है। पिछले 40 साल से इन्होंने क्या किया है? देखें, इंडिया हमारे से क्यों आगे चला गया है। हम सारी तकरीबन 40 साल में हमने कुछ भी नहीं किया, उन्होंने 5000 डैम बना लिए हैं।
ऐसे ही है।
ठीक है, उन्होंने अपने मुल्क के अंदर इतनी फैसिलिटीज़ दी हैं कौम को अपने मुल्क के अंदर, तो वो क्यों और
और आज हम आज भी यही कहते हैं कि अगर अल्लाह ना करे फ्लड आता है, सैलाब आता है, तो हम ये कह देते हैं इंडिया ने पानी छोड़ दिया।
इंडिया ने पानी छोड़ दिया है, क्योंकि हमारे पास कोई तरीकाकारी कोई नहीं, कोई ऐसी स्ट्रेटजी ही नहीं है।
तो यानी जो पाकिस्तान खैरात के लिए दुनिया के सामने कटोरा लेकर घूमता है, वो पानी के लिए भारत के आगे बाल्टी लेकर खड़ा होने को मजबूर हो जाएगा। पाकिस्तान अपने कर्मों की सजा भुगत रहा है और उसकी तकदीर को कोई बदल नहीं सकता। आगे बढ़ते हैं और बात हिंदुस्तान की करते हैं, जहां एक बार फिर से फ्लड अटैक का नया ट्रेलर रिलीज हुआ है। कश्मीर से लेकर केरल तक मानसूनी बारिश मुसीबतों की झड़ी लगा रही है।
कश्मीर में तो हालात ऐसे बन गए हैं कि खराब मौसम की वजह से फिलहाल अमरनाथ यात्रा को स्थगित करना पड़ा। किसी भी तीर्थयात्री को पवित्र गुफा की तरफ जाने की इजाजत नहीं है। जहां तक दिल्ली और आसपास के इलाकों का सवाल है तो दिल्ली एनसीआर में बारिश का येलो अलर्ट जारी है। दिल्ली के साथ नोएडा, गुरुग्राम में कल बारिश का अनुमान है। उत्तराखंड में पहाड़ दरकने की तस्वीरें लगातार सामने आ रही है। मौसम विभाग एक्टिव है और कुछ जिलों में रेड अलर्ट घोषित किया गया है। इसी तरह यूपी, महाराष्ट्र और केरल में भी बारिश की चेतावनी जारी की गई है।
ये monsoon का जल प्रहार है जिसने पानी को मनमानी की इजाजत दी और आधे हिंदुस्तान में हाहाकार मच गया। मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश से आई ये तस्वीरें उसी की बानगी हैं। धार का वार ऐसा कि जिगर वालों का भी दिल डूब जाए। ये मध्य प्रदेश में बड़वानी का गांव देरवालिया है। कुछ लोग यहां की बेनी नदी से रेत निकालकर ट्रैक्टर ट्रॉली में भर रहे थे कि पानी ने अचानक धावा बोल दिया। धारा प्रचंड हुई तो सबसे पहले रेत भर रहे मजदूर भागे। ड्राइवर ने ट्रैक्टर निकालने की कोशिश की, लेकिन खतरा बढ़ा तो वो भी भाग निकला। इसके बाद पानी की धार दो ट्रॉली और एक ट्रैक्टर को तिनके की तरह बहा ले गई। बाद में ट्रैक्टर और ट्रॉली तो पास में ही मिल गई, लेकिन सिंगल ट्रॉली करीब 2 किलोमीटर दूर पहुंच चुकी थी और कल पुर्जों की शक्ल ऐसी बिगड़ चुकी थी कि पहचानना मुश्किल था। बड़वानी में ये बाढ़ अचानक हुई बरसात के बाद आई। रोंगटे खड़े करने वाला ये वीडियो उत्तराखंड के हल्द्वानी का है। यहां कार में सवार होकर शेर नाला पार करने की कोशिश कुछ लोगों को भारी पड़ गई। मूसलाधार बारिश के बाद नाले में अचानक उफान आया और कार नाव की तरह बह निकली। गनीमत ये रही कि सवार कार छोड़कर पहले ही निकल चुके थे। उत्तराखंड में monsoon की दस्तक के बाद से ही मूसलाधार बारिश हो रही है। कुमाऊं से लेकर गढ़वाल तक का करीब करीब पूरा इलाका इसकी चपेट में है। हालात बिगड़ने का खतरा देखकर हल्द्वानी, उधम सिंह नगर, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, बागेश्वर, नैनीताल और चंपावत के सारे स्कूल बंद कर दिए गए। उत्तराखंड पर कुदरत का ट्रिपल अटैक हुआ है। एक तरफ नदियां उफान पर हैं, दूसरी तरफ flash flood है और साथ में पहाड़ों से चट्टानें भी खिसक रही हैं।
चट्टान खिसकने की डरावनी तस्वीर आई पिथौरागढ़ के धारचूला से। ये टनकपुर तवा घाट नेशनल हाईवे है, जहां अचानक लैंडस्लाइड हो गया। नया बस्ती के पास बड़ी सी चट्टान पहाड़ से टूटी और मलबे के साथ गिरती चली गई। जिस वक्त यह हादसा हुआ उस समय वहां बड़ी संख्या में लोग मौजूद थे जो बाल बाल बच गए। इस लैंडस्लाइड के चलते टनकपुर तवा घाट नेशनल हाईवे को बंद कर दिया गया। दोनों तरफ ट्रैफिक जाम हो गया और दारमा वैली में आए flash flood के बाद रेस्क्यू के लिए जा रही टीम भी रास्ते में ही फंस गई। रास्ता बंद होने से चीन सीमा के साथ ही दारमा व्यास चौदास घाटी का धारचूला से संपर्क कट गया। धारचूला में एक तरफ लैंडस्लाइड हुआ तो दूसरी तरफ बादल भी फटा। कुदरत का यह कहर दारमा वैली के चल गांव पर टूटा। बादल फटते ही मलबे की जैसे नदी बह निकली। बादल फटने से पुल टूटा तो करीब 200 लोग चल गांव में ही फंस गए। उत्तराखंड के कई इलाकों में 2 दिन से भारी बारिश हो रही है, जिसका असर नदी नालों के उफान में दिख रहा है। जरूरत सावधान रहने की है, लेकिन लोग जान से खिलवाड़ करने से बाज नहीं आ रहे। उत्तराखंड के चमोली की यह तस्वीर इसी का सबूत है, जहां मंदाकिनी उफन रही है, लेकिन नंदानगर घाट पर कुछ युवक एक पतले पटरे से बाइक को नदी पार कराने लगे। थोड़ी भी चूक होती तो ये कोशिश भारी पड़ सकती थी। उत्तराखंड के तराई वाले इलाके उधम सिंह नगर में भी बरसात ने सब कुछ पानी पानी कर दिया। घर में तैरता सिलेंडर और बाहर डूबता शहर। सवाल जर और जिंदगी दोनों का है, इसलिए किसी ने तैरते सिलेंडर को काबू किया तो कोई टीवी और वॉशिंग मशीन लेकर निकलने का रास्ता खोजने लगा, क्योंकि उधम सिंह नगर में सिर्फ मकान, दुकान और खेत खलिहान ही नहीं डूबे, रास्ते भी लापता हो गए हैं। ऐसा ही हाल कोटद्वार का है, जहां नदी नाले का उफान लोगों को डराने लगा है। कोटद्वार शहर के बीचों बीच गुजरने वाले इस नाले में अगर पानी बढ़ा तो आसपास बसी आबादी के लिए खतरे की बड़ी वजह बन सकती है। प्रशासन लोगों को अलर्ट कर रहा है, लेकिन सर छिपाने का इंतजाम नहीं कर रहा। ये उत्तर प्रदेश का लखीमपुर खीरी है, जहां शारदा नदी के उफान ने एक घर को जल समाधि दे दी।
नदी की लहरें अहिराना मछली गांव में बने इस घर की बुनियाद पहले ही खोद चुकी थी। वही सही कसर पानी की तेज धार ने पूरी कर दी। लगातार हो रही बारिश के चलते शारदा नदी में पानी और पानी की धार दोनों लगातार बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से नदी किनारे के गांव पर कटान का बड़ा खतरा मंडरा रहा है। हिमाचल के ऊना में भी जुलाई की बरसात सैलाब का कहर लेकर आई है। यहां अचानक हुई मूसलाधार बरसात के बाद नाले में उफान आया तो लोगों का बड़ा जत्था शमशान में फंस गया। बाद में जेसीबी की मदद से नाले की सफाई की गई, तब कहीं जाकर लहरों का वेग घटा और रस्सी की मदद से किसी तरह लोगों को सुरक्षित निकाला जा सका।
इस वक्त सबसे ज्यादा भाव खा रहा है लाल बादशाह यानी कि टमाटर, जो कहीं तो 250 रुपए किलो तक पहुंच गया है।
बाढ़ बारिश का अटैक किचन का बजट कैसे बिगाड़ रहा है, इसकी डराने वाली खबरें लगातार सामने आ रही हैं। 10 दिन पहले जब आप बाजार में सब्जी लेने गए होंगे तो आपको टमाटर का भाव 100 रुपए किलो के आसपास मिला होगा, जबकि 15-16 जून के आसपास टमाटर काफी सस्ते थे। लेकिन उत्तराखंड के गंगोत्री और यमुनोत्री धाम में आज टमाटर के जो रेट हैं उसने लोगों के होश फाख्ता कर दिए। लाल लाल टमाटर 250 रुपए किलो बिक रहे हैं। फिर से सुन लीजिए, 100, 150, 160 नहीं, 250 रुपए किलो।
उत्तरकाशी में जिस तरह से टमाटर के रेट बढ़े हैं उससे आम जनता को काफ़ी नुकसान हुआ है और साथ ही साथ कई लोग अब टमाटर खरीदने को तैयार नहीं है। और देखा जाए तो गंगोत्री, यमुनोत्री सभी तीर्थ स्थलों पर जिस तरह से टमाटर के रेट बढ़े हैं, लगभग गंगोत्री की बात की जाए तो 200 से 250 रुपये तक बिक रहा है और यमुनोत्री में भी यही कंडीशन लगातार बनी हुई है।
यानी पहाड़ों पर टमाटर ने किचन का सिस्टम पूरी तरह चौपट कर दिया है। उत्तरकाशी में भाव 180 से 200 रुपए किलो तक पहुंच गए। अब लोग सोचते हैं कि अगर कुछ दिनों तक टमाटर खाना ही छोड़ दें तो बेहतर होगा, और ऐसा इसलिए भी है क्योंकि 1 किलो टमाटर 1 लीटर पेट्रोल से भी महंगा हो चुका है। और अगर गंगोत्री यमुनोत्री की बात करें तो फिर यहां 1 किलो टमाटर के भाव में 2 लीटर पेट्रोल आ जाएगा।
महंगाई तो बहुत तेज रहेगी। जो लौकी पहले हम ला रहे थे क्या नाम 10 रुपए किलो, आज की डेट 40 रुपए किलो लौकी है। 100 रुपए किलो से कम टमाटर नहीं बिक्री आएगा। महंगाई तो चरम सीमा पे चल रही है। बजट पूरा बिगड़ गया है, पूरा बाजार में मद्दा है, प्लस महंगाई खूब चरम सीमा पे चल रही है।
लेकिन यह भी सही है कि 250 रुपए किलो वाली कीमत सिर्फ एक या दो जगहों पर ही है। दिल्ली से लेकर भोपाल और नासिक तक सब्जियों के दाम अलग अलग जरूर हैं। टमाटर के दाम ऊपर नीचे जरूर हो रहे हैं, लेकिन इतना तय है कि 100 रुपए किलो वाली लकीर से नीचे अभी भी नहीं आ रहे। दिल्ली में तो बर्गर बेचने वाली एक कंपनी ने बर्गर के अंदर से टमाटर का स्लाइस ही निकाल दिया है। कंपनी की तरफ से कहा गया है कि चूंकि अच्छी क्वालिटी का टमाटर नहीं मिल रहा, इसलिए बर्गर के बीच में टमाटर नहीं डाल रहे।
मेरे ठीक पीछे आप देख पाएंगे मैकडोनल्ड, जहां पर खाने पीने के कई सारे सामान मिलते हैं, उसकी शॉप आपको नजर आएगी। और टमाटर की महंगाई को देखते हुए इस शॉप के अंदर कुछ इस तरह का नोटिस भी जारी किया गया है। Connaught Plaza restaurant private limited, McDonald का जो नॉर्थ ईस्ट का हेड ऑफिस है, उसके ओर से नोटिस जारी किया गया है, जिसके बाद अंदर इस मैकडोनल्ड की शॉप है। इसके अलावा कई जो और मैकडोनल्ड की शॉप है वहाँ पर नोटिस लगा हुआ है, जिसमें लिखा हुआ है कि जो टमाटर की जो क्वालिटी है वो अच्छी नहीं आ रही है और जिसके चलते जो उच्चतम गुणवत्ता वाली जो विश्व स्तर की क्वालिटी है टमाटर की वो नहीं आ रही, जिसके चलते हम अपने जो कस्टमर हैं, जो ग्राहक, जो यहाँ पर लोग खाना पीना करने आते हैं या खाने पीने से रिलेटेड जिनमें टमाटर का प्रयोग किया जाता है वो इस्तेमाल नहीं होगा और ये कुछ दिनों के लिए अब इसकी हम सप्लाई करने में असमर्थ हैं, हम जल्द ही इसका समाधान निकाल लेंगे। तो इस तरह की जो नोटिस है वो जारी की गई है।
अब टोमेटो लेस बर्गर को लेकर एक से बढ़कर एक एक्सक्यूजेस सामने आ रहे हैं, लेकिन सच्चाई यही है कि 40 रुपए के बर्गर के लिए कंपनी फिलहाल 140 रुपए किलो वाला टमाटर खरीदने के मूड में नहीं है। वहीं दूसरी तरफ भोपाल से लेकर नासिक तक टमाटर ही नहीं, दूसरी सब्जियों ने भी लोगों को रुलाना शुरू कर दिया है।
सब्जियों की बात करी जाए तो सभी आइटम महंगा, सस्ता तो कुछ नहीं है सब्जी के अंदर अभी इस टाइम पर। जैसे कि आप यार टमाटर वही 150 160 रुपए किलो तक आ चुका है टमाटर। भिंडी आ जाओ, भिंडी 60 रुपये तो किलो तक आ चुकी है, नहीं 40 रुपये किलो बिक रही थी, वो भी 100 120 रुपये किलो बिक रही है अभी भी। सभी आइटम महंगा है, अदरक जैसा धनिया जैसा सभी आइटम महंगा है।
टमाटर और सब्जियों के दाम जिस तरह आसमान छू रहे हैं, उसे लेकर कांग्रेस समेत दूसरे विरोधी दल हमलावर हैं। कभी प्रवक्ता टमाटर और सब्जियों की टोकरी लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते दिखाई देते हैं, तो कहीं टमाटर के साथ सब्जियों के दाम सोशल मीडिया पर फ्लोट किए जाते हैं। हालांकि कुछ नेताओं ने विरोध के नाम पर लोगों को अब फ्री में टमाटर बांटने भी शुरू कर दिए हैं।
और चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं 2 जून को हुए बालासोर रेल हादसे की। इस हादसे की वजह थे इंसानी चूक। एक महीने से ज्यादा का वक्त बीतने के बाद सीबीआई ने इसके 3 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। इनमें रेलवे के 2 इंजीनियर और एक टेक्नीशियन शामिल हैं।
और ये नाम है senior section engineer Arun Kumar Mahant, section engineer Mohammad Aamir Khan और टेक्नीशियन पप्पू कुमार। सीबीआई ने इन तीनों को गिरफ्तार कर लिया है। तीनों को आईपीसी की धारा 304, 201 में गिरफ्तार किया गया है, यानी इन पर गैर इरादतन हत्या और सबूत नष्ट करने के आरोप में मुकदमा चलेगा। तो क्या 293 लोगों की मौत के दोषी यही तीनों हैं? क्या 2 जून को ओडिशा के बालासोर में हुए ट्रेन हादसे में जांच अब रेलवे के 3 कर्मचारियों को गिरफ्तार करने के बाद खत्म हो जाएगी?
बालासोर ट्रेन हादसे पर रेलवे सुरक्षा आयुक्त की रिपोर्ट आई। इस रिपोर्ट में रेलवे के कर्मचारियों और अधिकारियों की गलती और कोरोमंडल एक्सप्रेस को गलत सिग्नल दिए जाने की बात कही गई थी।
वैसे बालासोर हादसे के बाद रेलवे के साउथ ईस्टर्न जोन के कई ऑफिसर्स पर जांच की गाज गिर चुकी है, लेकिन अब क्योंकि इन्वेस्टिगेशन और एक्शन सीबीआई का है, इसीलिए मानवीय चूक की बात साबित होती है। उधर बालासोर 2 जून की त्रासदी को भुलाकर आगे बढ़ रहा है। बाहनगा बाजार रेलवे स्टेशन पर चहल पहल और अनाउंसमेंट सब 2 जून के पहले जैसी है, लेकिन जिन परिवारों ने अपनों को खोया, जो 1000 लोग घायल बताए जा रहे थे, वो बालासोर और ट्रेन का नाम सुनकर ही सिहर जा रहे हैं। सीबीआई के एक्शन से शायद बालासोर कांड के पीड़ितों को थोड़ी राहत मिले। इस बीच साउथ सेंट्रल रेलवे के हवाले से एक सनसनीखेज खबर सामने आई।
साउथ सेंट्रल रेलवे के सीपीआरओ के मुताबिक विभाग को एक चिट्ठी मिली है जिसमें यह लिखा गया है कि देश में अगले हफ्ते बालासोर जैसा हादसा होगा। इस चिट्ठी में रूट का भी जिक्र है। चिट्ठी में लिखा गया है कि रूट दिल्ली और हैदराबाद का होगा, जहां बालासोर जैसी घटना होगी।
रेलवे ने चिट्ठी को पुलिस के हवाले कर दिया है और पुलिस ने अपनी जांच शुरू कर दी है। इस चिट्ठी के पीछे अगर किसी की खुराफात हुई तो कानून उसका भी हिसाब करेगा।
और चलिए आगे बढ़ेंगे, बड़ी खबर आ रही है। लखनऊ में मेट्रो स्टेशन उड़ाने की धमकी मिली है। हजरतगंज मेट्रो स्टेशन को उड़ाने की धमकी, पुलिस कंट्रोल रूम में धमकी भरा कॉल आया। चार बाग से लेकर हजरतगंज तक कड़ी सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। लखनऊ पुलिस सर्च ऑपरेशन चला रही है, ये बड़ी जानकारी मिल रही है लखनऊ से। इस खबर पर और ज्यादा जानकारी देंगे सहयोगी वीरेश पांडे। वीरेश जी, क्या जानकारी मिल रही है इस कॉल को लेकर, किसने ये कॉल किया और अभी तक क्या जांच में सामने आ पाया है?
देखिए ये अज्ञात कॉल है और मैं आपको बताऊं कि लखनऊ में धारा 144 पहले से लगा हुआ है और सिक्योरिटी हाई अलर्ट पर त्योहारों को देखते हुए और जो तमाम तरह के धरना और प्रदर्शन है उनके मद्देनजर जिस तरीके से अज्ञात ये कॉल आई है, उसके बाद से लखनऊ मेट्रो स्टेशन जो हजरतगंज है उसकी चेकिंग की जा रही है, हुसैनगंज की चेकिंग की जा रही है, साथ ही साथ केडी सिंह बाबू स्टेडियम जो आसपास के इलाके हैं उनको जो उनकी चेकिंग बढ़ा दी गई है। साथ ही साथ जो पुलिस के और पीएससी के जवान हैं उनको भी अलर्ट कर दिया गया है और इस पूरे मामले की मॉनिटरिंग खुद जो स्पेशल डीजी हैं प्रशांत कुमार वो खुद कर रहे हैं और पुलिस कमिश्नर लखनऊ अभी कुछ देर में वहां पहुंचने वाले हैं।
जी
तो सर्च चल रहा है, अज्ञात कॉल थी लेकिन एहतियात बरती जा रही है।
जी ठीक है, आप नजर बना के रखिएगा। बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी के लिए। तस्वीरें भी आप देखिए, जैसे ही कॉल आया उसके बाद किस तरीके से सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। हजरतगंज मेट्रो स्टेशन को उड़ाने की धमकी दी गई, पुलिस कंट्रोल रूम में धमकी भरा कॉल आया, जिसके बाद पुलिस अलर्ट हो गई है। कुछ ही देर बाद प्रशांत कुमार भी मौके पर पहुंचने वाले हैं। चार बाग से लेकर हजरतगंज तक कड़ी सुरक्षा की गई है और इस वक्त लखनऊ पुलिस सर्च ऑपरेशन चला रही है। ये जांच की जा रही है आखिरकार ये कॉल किसने किया है। और चलिए आगे बढ़ेंगे। आज तेलंगाना और राजस्थान के दौरे पर हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। राजस्थान को 24,300 करोड़ की परियोजनाओं की सौगात देने वाले हैं। वारंगल में 6100 करोड़ की परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे। मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव इस कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगे। तो प्रधानमंत्री का 4 राज्यों का दौरा, कल मध्य प्रदेश और यूपी को कई सौगातें दी थी। आज तेलंगाना और राजस्थान के दौरे पर रहने वाले हैं, जहां बीकानेर में पहुंचकर कई परियोजनाओं की सौगात देंगे बीकानेर वासियों को। इसी के साथ साथ तेलंगाना के वारंगल भी जाएंगे पीएम मोदी। यहां पर 6100 करोड़ की परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे, लेकिन प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव शामिल नहीं होंगे। मिशन 2024 और धुआंधार प्रचार में लगे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। 4 राज्यों का दौरा, 2 दिन में 4 राज्यों का दौरा और काफी अहम ये दौरा माना जा रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। आज तेलंगाना और राजस्थान के दौरे पर रहेंगे, कई परियोजनाओं की सौगात यहां पर देने वाले हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो सीएम के चंद्रशेखर राव प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगे, कई योजनाओं की सौगात देने वाले हैं। काफी बड़ा दिन रहने वाला है, काफी अहम दिन रहने वाला है आज का, क्योंकि 2 राज्यों का दौरा और अगर इन 4 राज्यों की अगर बात की जाए तो 3 राज्यों में आने वाले समय में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। और देखिए किस तरीके से, किस लिहाज से महत्वपूर्ण रहने वाला है प्रधानमंत्री का यह दौरा। तेलंगाना के वारंगल में मोदी की जनसभा होने वाली है। कल भी आपने देखा किस तरीके से विपक्ष पर निशाना साधते हुए नजर आए। तेलंगाना में इसी साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, तो काफी अहम प्रधानमंत्री का यह दौरा माना जा रहा है। एक साल में चौथी बार तेलंगाना में मौजूद रहने वाले हैं प्रधानमंत्री मोदी और इसके लिए तमाम तैयारियां भी की गई है। 6100 करोड़ की योजनाओं की आधारशिला यहां पर प्रधानमंत्री रखने वाले हैं, तो काफी अहम दौरा मिशन 2024 को लेकर। 5500 करोड़ की एनएच परियोजनाओं की आधारशिला भी रखने वाले हैं। इसी के साथ साथ नागपुर विजयवाड़ा कॉरिडोर के सेक्शन की आधारशिला भी आज ही प्रधानमंत्री रखेंगे। काजीपेट में रेलवे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की आधारशिला भी आज प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से रखी जाएगी। तो ये काफी अहम दौरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। और देखिए, तेलंगाना के साथ साथ आज राजस्थान का दौरा भी रहने वाला है प्रधानमंत्री मोदी का। बीकानेर वहां जाएंगे। बीकानेर में प्रधानमंत्री मोदी की जनसभा होने वाली है। यहां पर बीकानेर वासियों को कई सौगात देंगे। ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। लगातार राजस्थान का दौरा कर रहे हैं। 11,000 करोड़ के ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर का उद्घाटन करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। तेलंगाना के बाद राजस्थान जाएंगे। 24,000 करोड़ की योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी करेंगे। काफी बड़ी ये योजनाएं हैं। बीकानेर भिवंडी ट्रांसमिशन लाइन का भी उद्घाटन करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। इसी के साथ साथ 100 बेड के ESIC अस्पताल का उद्घाटन भी आज प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से किया जाएगा। बीकानेर रेलवे स्टेशन पुनर्विकास की आधारशिला भी आज प्रधानमंत्री मोदी रखने वाले हैं। इसी के साथ साथ Churu Ratangarh double rail line की आधारशिला भी प्रधानमंत्री रखेंगे। तो ये कार्यक्रम रहने वाला है। इस साल की अगर बात की जाए तो छठी बार राजस्थान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद रहने वाले हैं। देखिए, मिशन 2024 आने वाले समय में विधानसभा चुनाव होने हैं और किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसे सीरियस ले रहे हैं और लगातार दौरे पे दौरे कर रहे हैं। आज का जो दौरा है ये भी अपने आप में काफी अहम रहने वाला है।